छठ पूजा का पर्व कार्तिक शुक्ल की षष्ठी को मनाया जाता है, जिसे सूर्य षष्ठी भी कहा जाता है। इस दिन सूर्यदेव और छठी मैया की पूजा की जाती है, उन्हें अर्घ दिया जाता है। महिलाएं इस पर्व पर संतान की दीर्घ आयु, सौभाग्य और खुशहाल जीवन के लिए छठ पूजा में छत्तीस घंटे का निर्जला व्रत रखती है। ये पर्व कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी से प्रारंभ होकर सप्तमी तक चलता है। प्रथम दिन यानी चतुर्थी तिथि नहाए खाए के रूप में मनाई जाती है। आगामी दिन पंचमी को खरना व्रत किया जाता है और इस दिन संध्या काल में उपासक प्रसाद के रूप में गुड़, खीर, रोटी और फल आदि का सेवन करते हैं और अगले छत्तीस घंटों तक निर्जला व्रत रखते हैं। मान्यता है कि खरन पूजन से ही छठ देवी प्रसन्न होती है और घर में वास करती है। छठ पूजा की अहम तिथि षष्ठी के दिन नदी या जलाशय के तट पर भारी तादाद में श्रद्धालु एकत्रित होते हैं और उदीयमान सूर्य को अर्घ समर्पित कर पर्व का समापन करते हैं। छठ पूजा में मंदिरों में पूजा नहीं की जाती है और ना ही घर में साफ सफाई की जाती है। पर्व से दो दिन पूर्व चतुर्थी पर स्नान आदि से निर्वृत्त होकर भोजन किया जाता है। पंचमी को उपवास करके संध्याकाल में किसी तालाब या नदी में स्नान करके सूर्य भगवान को अर्घ दिया जाता है। उसके बाद बिना नमक वाला भोजन किया जाता है। षष्ठी के दिन प्रातःकाल स्नान आदि के बाद संकल्प लिया जाता है और पूरा दिन निराहार और निर्जल रहकर नदी या तालाब में जाकर स्नान करने के बाद सूर्य देव को अर्घ दिया जाता है। सूर्य को अर्घ देने की भी एक विधि होती है। एक बांस के सूप में केला एवं अन्य फल, अलोना यानी बिना नमक वाला प्रसाद, ईख आदि रखकर उसे पीले वस्त्र से ढक दे। उसके बाद दीप जलाकर सूप में रखें और सूप को दोनों हाथों में लेकर पूजा मंत्रों का उच्चारण करते हुए तीन बार अस्त होते हुए सूर्य देव को अर्घ दें। अर्घ के लिए तांबे के लोटे में जल लेकर जल को सूर्य के समक्ष अर्पित करते हैं।